तो चलिए बच्चा लोग शुरू करते हैं एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन को, जो कि अपने इंग्लिश चैप्टर से ना वो लेते हैं, ठीक है। तो पहला जो क्वेश्चन है वो है Sermon At Benaras से है, और ये देखिए क्या है क्वेश्चन है क्या, ये जो एक्सट्रैक्ट है ना वो कुछ इस तरह से है। At the age of 25 the prince heretofore shielded from the sufferings of the world. मतलब जो है ना 25 साल के अवस्था तक, यानी 25 साल के एज तक जो प्रिंस जो थे ना, जो राजकुमार तो थे ना, उनको क्या जो है ना पूरे दुनिया के कष्ट से उनको जो है ना बचा के रखा गया था। While out hunting glanced upon a sick man, लेकिन जब 25 साल के एज में जब वो क्या होता है ना ग्लांस्ड अपॉन, मतलब कि जब वो हंटिंग के लिए जाते हैं यानी कि शिकार करने के लिए जाते हैं, तो उन्हें क्या दिखाई देता है ना, अ सिक मैन, एक बीमार व्यक्ति उनको मिलता है। Then an aged man, तब उन्हें क्या दिखाई देता है ना, उसके बाद जो है ना एक बूढ़ा व्यक्ति दिखाई देता है, यानी कि बुजुर्ग व्यक्ति दिखाई देता है। And then a funeral procession, और फिर उनके क्या दिखाई देता है ना, एक शव यात्रा दिखाई देता है। And finally a monk begging for alms, और इसके बाद जो है ना अंत में क्या होता है ना, उनको ये दिखाई देता है कि एक भिक्षुक दिखाई देता है जो कि क्या माँगता है ना, जो कि भिक्षा माँगता नजर आता है, ठीक है। और इतना कुछ देखने के बाद जो है ना अब हमसे जो है ना वो कुछ क्वेश्चंस को पूछे जाते हैं, यानी कि एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन में। तो ये देखिए क्या है, ये जो है ना ये जो एक्सट्रैक्ट लिया गया है, यानी कि ये जो स्टैंजा लिया गया या फिर बोले कि ये जो पैरा गया पैराग्राफ जो है ना वो पैराग्राफ लिया गया है Sermon At Benaras से। और इससे अब बेस्ट क्वेश्चन है तो क्या है, नेम the Prince, हमसे पूछा जा रहा है कि प्रिंस का क्या नाम है, तो सिद्धार्थ गौतम जो है ना इनका नाम है प्रिंस का, ठीक है। What are the sights of suffering that prince saw, मतलब किस तरह के कष्ट को ना प्रिंस ने देखा, का, का नजर पड़ा, किस तरह के कष्ट पे। तो Siddhartha Gautama was moved by, Siddhartha Gautama जो है ना जो कि प्रिंस हैं वो जो है ना वो क्या होता है ना मूव्ड मतलब बिल्कुल विचलित हो जाते हैं इस चीज को देखने पर। क्या देखने से, seeing a sick man, a sick man, then an aged man, उसके बाद then an aged man, मतलब हमें जो है ना यहाँ से लेके यहाँ तक क्या करना है ना इसको उतार देना एज it is, या कहें तो इस तरह से a funeral procession and finally a monk begging for alms, ये हमें उतार देना है, लिख देना है, इस तरह से हमारा ये आंसर बन जाएगा। अब देखिए एक कह रहा ना give the meaning of the word shielded, मतलब शील्डेड नाम का ना एक वर्ड जो है ना इस स्टैक में दिया गया है, उसका मीनिंग क्या होता है ये हमें बताना है। तो ठीक है ना, शील्ड मतलब होता है ना बचाना, जैसे कि, जैसे कि क्या होता है ना कि सपोज कि आप, आप सपोज कि आपको जो है ना आपके पापा जो है ना वो डांट रहे हैं, तो आपकी मम्मी जो है ना आपको बचाने आती हैं, उसको कुछ ना कुछ उसको प्रोटेक्ट करती हैं, तो उसको कह सकते हैं क्या कि आपकी मम्मी ने आपको शील्ड किया। तो इसी तरह से ये मीनिंग का मतलब होता है ना यानी कि प्रोटेक्ट करना। तो meaning of the word shielded is protected, मतलब बचाना, ठीक है। अब अगला जो है ना वो देखिए क्या है, अगला है find the word that means look at look at मतलब एक ऐसा शब्द इसमें दिया हुआ है ना, इस स्टैक में, जिसका मीनिंग जो है ना क्या होता है ना लुकड एट होता है, यानी कि देखना होता है, किसी चीज पे देखना, ठीक है। तो वो कौन सा शब्द है, ये ग्लांस है, ठीक है ना, ये ग्लांस्ड अपॉन, यानी कि ये जो शब्द है ना ग्लांस्ड है ना, इसका मतलब होता है लुक एट। तो इस तरह से हमारा जो है ना पहला क्वेश्चन जो है वो खत्म होता है। अब आते हैं हम लोग इस चैप्टर से ही एक दूसरे स्टैक को लेंगे और फिर इसको हम लोग समझते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, सेकंड क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि he who seeks, he who seeks peace should draw out the arrow, arrow है A double R O W, A double R O W of the lamentation, complain and grief. वो जिसे मन की शांति चाहिए, वो जिसे शांति चाहिए, ठीक है ना, उसे जो है ना, अ, शिकायत का, लेमेंटेशन यानी कि बिलाप का और ग्रीफ जैसे जो तीर होता है ना, उन सारे तीर को, यानी कि जो शांति चाहता है ना उसे जो है ना, अ, उसे जो है ना बिलाप का, शिकायत का और शोक जैसे तीर को ना, उसके अंदर जो तीर जो है ना, जो कि उसके अंदर जो दर्द जो थमा होता है ना, उसको जो है ना निकाल बाहर फेंकना चाहिए। फिर से मैं बता दूं, he who seeks peace should draw out the arrow of lamentation, complain and grief. मतलब वो जिसे शांति चाहिए उसे क्या-क्या चीज निकाल देना चाहिए अपने मन से। बिलाप, लेमेंटेशन मीन्स बिलाप, कंप्लेन मतलब शिकायत और ग्रीफ मतलब दुख। इस तरह के जो पीड़ा जो है ना उसके दिल से ना उसको निकाल देना चाहिए। बिल्कुल जैसे कि एक तीर छूट जाता है ना, उस तरह से उस तीर की तरह उसको भी निकाल देना चाहिए। He should draw out arrow and has become composed will obtain peace of mind. जो तीर निकाल, जो मन की शांति चाहिए, जिसे मन की शांति चाहिए, जिसे मन की शांति चाहिए ना, उसे क्या करना चाहिए ना, उसे जो है ना वो सारे तीर को ना निकाल देना चाहिए अपने, ठीक है। और क्या होना चाहिए, मतलब लेमेंटेशन का तीर निकाल देना चाहिए, कंप्लेन का तीर निकाल देना चाहिए और ग्रीफ का तीर उसको अपने दिल से निकाल देना चाहिए। And he should draw out and become composed. Compose मतलब बिल्कुल शांत। इन सारे तीर को निकालने के बाद ना उसे क्या हो जाना चाहिए ना, कंपोज्ड हो जाना चाहिए, यानी कि शांत हो जाना चाहिए। और इस तरह से जो है ना he will obtain the peace of mind, वो इस तरह से जो है ना मन की शांति को ना प्राप्त कर सकता है। He who has overcome all sorrows will become free from the sorrow and be blessed. जो सारे दुखों पे, कष्टों पे, ठीक है ना, क्या करता है ना, मतलब कि एक तरह से कहें कि उस पर जो कंट्रोल कर जमा लेता है, यानी कि उसके ऊपर अगर आ जाता है ना, उन सारे कष्ट को जो है ना जो दबा लेता है, जो उससे निकल जाता है, उबर लेता है, वो जो है ना वो फ्री फ्रॉम the sorrow, वो बिल्कुल सॉरो से यानी कि दुख से जो है ना बिल्कुल परे हो जाता है। एंड बी ब्लेस्ड, और वही आदमी जो है ना वो ब्लेस्ड होता है, यानी कि उसको जो है ना एक तरह से क्या करे तो आशीर्वाद प्राप्त हो जाता है, यानी कि वो सारे कष्टों से वो मुक्त हो जाता है। फिर से मैं बता दूं इस पूरे पैराग्राफ का क्या मीनिंग है, तो पूरे ग्राफ, पैराग्राफ का ये मीनिंग है कि इसमें कह रहा है ही who seeks piece, जिसे, जिसे जो है ना शांति चाहिए, उसे क्या करना चाहिए ना, लेमेंटेशन, कंप्लेन और ग्रीफ टाइप की उसके अंदर जो एरो है, जो कि दुख का जो तीर है, जो उसके अंदर जो विलाप का जो तीर है, उसके अंदर जो शिकायत का जो तीर है ना, उसको निकाल के निकाल फेंकना चाहिए। पहला तो ये करना चाहिए। He should draw out arrow and become compose. उसे जो है ना इन सारे तीर को निकालने के बाद कंपोज होना चाहना चाहिए, बिल्कुल शांत हो जाना चाहिए, तभी वो क्या करता ना, he can obtain the peace of mind, तभी उसे जो है ना मन की शांति जो है ना प्राप्त हो सकती है। He who has overcome all sorrows, और जो इन सारे ओवरकम कर लिया, यानी कि इन सारे कष्टों पे क्या होना विजय प्राप्त कर लिया, यानी कि ओवरकम कर लिया, उसको अपने वशीभूत कर लिया, उसको अपने अंदर, ठीक है ना, उसके ऊपर जो है ना कंट्रोल पा लिया है, will become free from the sorrows, मतलब बिल्कुल जो है ना वो फ्री हो जाएगा दुख से, ठीक है, सारे जिंदगी के दुनिया के सारे कष्ट से वो क्या हो जाएगा ना, फ्री हो जाएगा। एंड बी ब्लेस्ड, और वही जो है ना उसे ही आशीर्वाद की प्राप्ति होगी, ठीक है। तो स्पीकर ऑफ these lines कौन है, ये स्पीकर जो है ना इस लाइन के वक्ता कौन है, तो गौतम बुद्ध, गौतम बुद्ध है, ये हो गया, ठीक है। What does lamentation mean, यहाँ पे जो है लेमेंटेशन का मतलब क्या होता है, तो रीपेंटिंग यानी कि विलाप करना, विलाप करना, ये जो है ना ये हिंदी का वर्ड है विलाप करना, ठीक है। तो लेमेंटेशन का मतलब तो होता है रीपेंटिंग, रीपेंटिंग मतलब भी पश्चाताप या फिर विलाप करना, पश्चाताप करना, ठीक है। अब देखिए आते हैं हम लोग तीसरे क्वेश्चन की तरफ में। तीसरा क्वेश्चन क्या है, बुद्धा आंसर्ड। अब सीधे सीधे क्या है ना, बुद्धा जो है ना आंसर देते हैं, I want a handful mustard seeds, मतलब किस चीज का, एक मुट्ठी जो है ना सरसों का जो है ना सीड चाहिए, सरसों का बीज चाहिए, सरसों का दाना चाहिए, ठीक है। And when the girl in her joy promise to procure it, then the Buddha added, the seed, the mustard seed must be taken from a house where no one, no one has lost a child, husband, parent or friend. मतलब बुद्धा जो है ना, अब यहाँ पे क्या है ना, ये पैराग्राफ में क्या कह रहा है बुद्धा जो है ना आंसर कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं ना, कह रहे हैं क्या कि I want a handful mustard of seed, मुझे जो है ना एक मुट्ठी सरसों चाहिए, सरसों का दाना चाहिए, ठीक है? और इसमें क्या है ना, आप लड़की जो है ना बिल्कुल उत्साहित हो जाती है, उससे जो से वो खुश हो जाती है कि वो प्रोक्योर कर लेगी, यानी कि उसे वो प्राप्त कर लेगी। तब वो उनसे कहते हैं क्या कि the mustard must be taken from a house, मतलब वो सीड का जो है ना मस्टर्ड सीड उस घर से आना चाहिए जहां जिस घर में कोई बच्चा ना मरा हो, कोई हस्बैंड ना मरा हो, कोई पेरेंट ना मरा हो, या फिर कोई दोस्त की मृत्यु ना हुई हो, वैसे घर से हमें जो है ना वो सीड लेके आना है, ठीक है। अब देखिए ये क्या है क्वेश्चन, फिर इसमें हम लोग क्या देखते हैं, who is I in this passage, मतलब आई जो है ना वो किसके लिए यूज किया गया, ये आई जो है ना वो किसके लिए यूज किया गया है, तो गौतम बुद्धा के लिए यूज किया गया है ये आई, ठीक है। What's the name of the girl, अब इस गर्ल का जो नाम है ना, ये गर्ल है ना, इसका क्या नाम है, तो इस गर्ल का नाम है किस्सा गौतमी, ठीक है, ये हो गया है। What is the meaning to obtain, obtain का मीनिंग क्या है, ये ऑब्टेन जो है यहाँ पे, सॉरी ये एक शब्द है जिसका मतलब होता है ना ऑब्टेन यानी कि प्राप्त करना। तो कौन सा शब्द है ये, प्रोक्योर जो शब्द है ना, इसका मतलब होता है ऑब्टेन यानी कि प्राप्त करना, ठीक है ना। इसका और इसका दोनों का मतलब क्या होता है ना, प्राप्त करना ही होता है, ठीक है ना। What happened to girl, लड़की के साथ क्या अनहोनी हो गई थी, क्या हुआ था, ठीक है। The girl's son had died, girl का जो है ना, जो बच्ची जो लड़की जो थी ना, यानी वो शादीशुदा थी गौतमी के साथ, उसकी बच्ची को ना कम उम्र की थी, उसके बेटे का क्या हुआ था ना, डेथ हो गया था, ठीक है। तो चलिए बच्चा लोग, इस तरह से हमारा जो है ना एक सेट खत्म होता है, जो कि कंप्लीटली किस चीज पे डिवोटेड है, Sermon At Benaras से है। Thank you बच्चा लोग।